हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों। ये देखिए, ये टमाटर, हरा धनिया है और ये रेड वाले कैप्सिकम और ये एक प्याज, दो अंडे हैं, हरी मिर्च एक और ये है ग्रीन वाली प्याज यानी स्प्रिंग ऑनियन। ये देखिए, ये मैंने सबको काट लिया है। अब मैं एक फ्राई पैन में तेल गरम करूँगी और इसकी मैं आपको एक अच्छी सी डिश बना के दिखाऊँगी। ये देखिए, वो फ्राई पैन में मैंने तेल डाला, उसमें डाला जीरा और ये प्याज और हरी प्याज दोनों ही डाल दी हैं। इसको थोड़ा सा हम भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी ये रेड वाली कैप्सिकम। इसको थोड़ा सा भूनेंगे, मतलब सोते कर लेंगे इसको अच्छे से। फिर टमाटर डालेंगे और इनको अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे, मतलब ये थोड़ा सा गलना चाहिए, उसके बाद ही इसमें हम मसाले डालेंगे। ये नमक है, मिर्ची डाल दी है और थोड़ी कलर के लिए कश्मीरी मिर्च डाल दी। इसको भून लेंगे, ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे क्योंकि प्याज बहुत तीखी है, इसलिए ज़्यादा मिर्ची नहीं डालेंगे हम। और ये अच्छे से इसको गला लेंगे। ये देखिए, चम्मच की मदद से इसको तोड़ के अच्छे से मैश कर लेंगे। ये मैश हो चुका अच्छे से। अब इसमें डालेंगे दो अंडे और इसको अच्छे से चला लेंगे और ये बहुत अच्छे से बन के हो जाएगी तैयार सुबह नाश्ते के लिए। आप इसे ब्रेड के साथ, रोटी के साथ या फिर पराठे के साथ खा सकते हो। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखो, बहुत अच्छी भुर्जी, अंडा भुर्जी बन के हो जाएगी रेडी। red capsicum की। इसमें थोड़ा धनिया डालेंगे, फिर इसको मिक्स करेंगे और इसको जब तक इसका अलग अलग से पीस ना हो जाए इतने इसको हम इसको भूनते रहेंगे। ये देखो, मंदी गैस करके आप इसको भूनते रहिए। ये देखिए, बन के हो गई है रेडी।